देखिए, बहन जी बहुत बड़ी नेता हैं, उनको पता है किसको कहाँ इस्तेमाल करना है।
उत्तर प्रदेश में चुनाव दर चुनाव में मिली करारी शिकस्त के बाद बहुजन समाज पार्टी की प्रमुख मायावती दोबारा अपने खोए हुए जनाधार को पाने के लिए और पार्टी को मजबूती के साथ खड़े करने में जुटी हुई हैं। इसी के मद्देनजर मायावती ने बुधवार को लखनऊ में पार्टी नेताओं के साथ लंबी बैठक की और दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव को लेकर चल रही तैयारियों की समीक्षा की। लेकिन मायावती के इस अहम बैठक में पश्चिमी यूपी के दिग्गज नेता इमरान मसूद को नहीं बुलाया गया। इतना ही नहीं, इमरान मसूद की पैरवी पर बसपा में एंट्री करने वाली सोनिया शर्मा को भी मायावती ने पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या मायावती इमरान मसूद से दूरी बना रही हैं? बसपा की लखनऊ में इस बैठक में शामिल होने के लिए राजस्थान की यात्रा छोड़कर पार्टी के नेशनल कोऑर्डिनेटर और मायावती के भतीजे आकाश आनंद भी पहुंचे थे। इसके अलावा सतीश चंद्र मिश्रा, प्रदेश अध्यक्ष विश्वनाथ पाल, विधायक उमाशंकर सिंह, एम एल सी भीमराव अंबेडकर समेत बसपा के कोऑर्डिनेटर, बामसेफ के वरिष्ठ पदाधिकारी और पार्टी के दिग्गज नेता बैठक में शामिल हुए। जबकि इमरान मसूद को दो हज़ार चौबीस के चुनाव को लेकर हो रही बसपा की बैठक में शामिल होने का न्योता नहीं मिला।
नहीं, देखिए, पार्टी की बैठक का ज़रूरी नहीं कि हर बैठक के अंदर बहन जी मुझे बुलाएं। बहन जी का जब आदेश हुआ मैं तब तब गया हूँ। तो आज की बैठक किस परिप्रेक्ष्य में थी ये तो आपने देख भी लिया कि जिला अध्यक्षों को उन्होंने बुलाया था और उसके अंदर और मुझे मेरी जानकारी नहीं और कौन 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 थे कौन कौन नहीं, लेकिन ऐसा कई मरतबा हुआ है कि मैं बैठक में नहीं गया। जब जब उन्होंने मैं बुलाया मैं गया हूँ। मेरे अलावा भी क्या ये ज़रूरी नहीं कि हर बैठक के अंदर मुझे बुलाया जाएगा और हर बैठक के अंदर मैं मौजूद रहूँगा। तो बहन जी का निर्णय, जब बहन जी बुलाएंगे फिर चला जाऊँगा।
पिछले साल जब इमरान मसूद ने सपा छोड़कर बसपा में एंट्री की थी तो मायावती ने खुद उन्हें पार्टी की सदस्यता दिलाई थी और सोशल मीडिया पर साथ में फोटो जारी करके पश्चिमी यूपी का मुस्लिम चेहरा बताया था। मुस्लिम वोटों को साधने के लिए इमरान को पश्चिमी यूपी के चार मंडलों के साथ ही उत्तराखंड का संयोजक नियुक्त किया गया था। इसके बाद imran masood ने पूरे जोशो खरोश के साथ मुस्लिम नेताओं के साथ मेल मिलाप शुरू कर दिया था। साथ ही सहारनपुर लोकसभा सीट से दो हज़ार चौबीस में चुनाव लड़ने और बसपा के दलित मुस्लिम कॉम्बिनेशन पर काम करना शुरू कर दिया था।
देखिए, बहन जी बहुत बड़ी नेता हैं, उनको पता है किसको कहाँ इस्तेमाल करना है। अब ये वो बेहतर जानती हैं, इसके बारे में मैं तो नहीं बता सकता हूँ। मेरा तो उन्होंने मुझे कहा कि पार्लियामेंट के चुनाव की तैयारी करो, मैं पार्लियामेंट के चुनाव की तैयारी कर रहा हूँ और हर जगह पर बूथ के ऊपर अपनी टीम को मजबूत करने की कोशिश कर रहा हूँ।
दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव को लेकर लखनऊ में हुई बैठक में इमरान मसूद को नहीं बुलाया गया। इससे पहले पंद्रह अगस्त को सहारनपुर बसपा कार्यालय में हुए कार्यक्रम में भी इमरान मसूद शामिल नहीं हुए थे।
जब हाजी फजलुर रहमान ने शिरकत की थी। सहारनपुर लोकसभा सीट से इमरान मसूद और मौजूदा सांसद हाजी फजलुर रहमान दोनों बसपा से टिकट की दावेदारी कर रहे हैं। बसपा का एक धड़ा हाजी फजलुर रहमान के पक्ष में और दूसरा इमरान मसूद के पक्ष में है, लेकिन अभी तक किसी का टिकट फाइनल नहीं किया है। हाल ही में हुए चुनाव में इमरान मसूद और बसपा से अपनी भाभी खतीजा मसूद को मेयर का चुनाव लड़ा चुके हैं, लेकिन वो जीत दर्ज नहीं कर सकी थी। सहारनपुर जिले की दूसरी नगर निकाय में भी बसपा का प्रदर्शन बेहतर नहीं रहा। इतना ही नहीं, मुसलमानों का झुकाव भी बसपा की तरफ होता नहीं दिख रहा। ऐसे में इमरान मसूद के लिए बसपा के टिकट पर संशय के बादल छाए हुए हैं, जिसके चलते चर्चा है वो फिर से कांग्रेस के साथ अपनी नजदीकियां बढ़ा रहे हैं, लेकिन रास्ता नहीं बन पा रहा है। मायावती की नजर में इमरान मसूद का सियासी रंग फीका पड़ने लगा है। यही वजह है बसपा ने अब उनसे दूरी बनानी शुरू कर दी है।